तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए 17 मार्च शिफ्ट 1 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। जितने भी प्रश्न हमको मिले हैं कंप्यूटर के, मैनेजमेंट के, जीके के, हिंदी के, रीजनिंग के, मैथ के, सारे प्रश्नों को हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं। एक एक प्रश्न के बारे में डिटेल में आपको जानकारी भी देंगे और लास्ट में बताएंगे कि कितने प्रश्न जो है हर एक सब्जेक्ट से आए हैं। मैथ में आज कितने प्रश्न आए हैं, रीजनिंग में कितने प्रश्न आए हैं, और लास्ट में आपको ये भी बताएंगे कि आज के शिफ्ट का कट ऑफ कितना जाने वाला है। जैसा कि आपको पता चल चुका होगा, 15 मार्च से जो पेपर स्टार्ट हुआ था तो शुरू के 2-3 शिफ्ट में बहुत अच्छे क्वेश्चन आए थे, लेकिन अब आज यहाँ पर पैटर्न चेंज हुआ है और व्यापम ने अपना रंग दिखा दिया है। अच्छे लेवल के प्रश्न आज मिले हैं और आज का कट ऑफ बहुत कम जाने वाला है। तो एक एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी आपको देते हुए चलेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रोज आपको डेली एनालिसिस पटवारी एग्जाम का सबसे पहले, सबसे सटीक और सबसे ज़्यादा इसी चैनल पर देखने को मिलने वाला है। आइए शुरुआत करते हैं, एक एक प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी देते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न आया था आज, दैनिक भास्कर के संपादक कौन थे? तो प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश के झांसी में जन्मे रमेश चंद्र जी ने उन्नीस सौ अंठानवे में भोपाल में दैनिक भास्कर की स्थापना की थी और दैनिक भास्कर उन्नीस सौ तिरासी में इंदौर पहुंच गया था। ठीक है, तो स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अंठानवे में भोपाल में इसकी स्थापना हुई और उन्नीस सौ तिरासी में ये जो है वो इंदौर में भी शुरू हो गया था। ठीक है, स्थापना किसने की थी ये पूछा गया था। हमने आपको ये भी बता दिया कि कहाँ से स्टार्ट हुआ था और कहाँ जन्मे थे जो रमेश चंद्र जी हैं, क्योंकि कुछ भी प्रश्न आप पूछा जा सकता है आपसे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आज प्रश्न एक बहुत महत्वपूर्ण आया था कि बुरहानपुर का नाम किसके नाम पर पड़ा था। बहुत डीप प्रश्न पूछा है यहाँ पर। चलिए आपको पूरी जानकारी देते हैं बुरहानपुर के बारे में। तो बुरहानपुर का नाम प्रसिद्ध सूफी संत बुरहानुद्दीन के नाम पर पड़ा था। 1380 में खान देश के राजा नासिर सुल्तान ने उनके नाम पर बुरहानपुर जो स्थान है इसकी स्थापना इनके नाम पर की थी। किसके नाम पर? बुरहानुद्दीन के नाम पर की थी, जो कि एक सूफी संत थे। किसने की थी? तो खान देश के राजा नासिर सुल्तान ने जो है बुरहानपुर की जो है स्थापना की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज आया था, सिंपल सा प्रश्न, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के मध्य 5 मार्च 1931 को हुआ था। ठीक है, चलिए इसके बाद जो है गांधी जी को काले झंडे भी दिखाए गए थे, क्योंकि यहाँ पर गांधी जी अगर चाहते तो भगत सिंह की फांसी रोकी जा सकती थी, लेकिन उन्होंने मांग नहीं की थी। ठीक है, इसके बाद वाले कांग्रेस के अधिवेशन में उनको काले झंडे भी दिखाए गए थे। ठीक है, चलिए उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन से प्रश्न आया था। तो उन्नीस सौ उनतीस में जो लाहौर अधिवेशन हुआ था इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ उनतीस में जो है लाहौर अधिवेशन की स्थापना की थी और रावी नदी के किनारे तिरंगा फहराया था और ये कहा था कि आज के ही दिन को जो है हम अपना जो गणतंत्र दिवस मानेंगे। ठीक है, ये इन्होंने कहा था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। आगे बढ़ते हैं, होलकरों की राजधानी क्या थी पूछा गया था। तो मल्हार राव होलकर ने भारत के दक्षिण पश्चिमी भाग में इंदौर को जो होलकरों की राजधानी बनाया था। याद रखिएगा, ये होलकर हो गया, लेकिन याद रखिएगा होलकर है यहाँ पर। ठीक है, होलकर हैं। तो होलकरों की राजधानी इंदौर को किसने बनाया था? मल्हार राव होलकर ने जो है इंदौर को जो है होलकरों की राजधानी बनाया था, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं और योजनाओं से काफ़ी अच्छे प्रश्न आ रहे हैं। प्रधानमंत्री ध्रुव योजना किससे संबंधित है, यह प्रश्न पूछा गया है, तो आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो प्रधानमंत्री ध्रुव योजना का संबंध मानव संसाधन विकास मंत्रालय से, मंत्रालय पूछा गया था कौन से मंत्रालय से संबंधित है, तो याद रखिएगा ध्रुव योजना जो है वो मानव विकास और संसाधन मंत्रालय से संबंधित है। इसके अंतर्गत कक्षा नौ से बारहवीं तक के साठ छात्रों का चयन किया जाएगा और उनको ट्रेनिंग दी जाएगी और उन्हें उनकी प्रतिभा का जो है वो ज्ञान कराया जाएगा। साठ छात्र नौ से बारहवीं तक के साठ छात्रों को जो है ध्रुव योजना के अंतर्गत कवर किया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पंचायती राज में आरक्षण का वर्णन कौन से अनुच्छेद में किया गया है? तो दो सौ तैंतालीस डी के अंदर जो है पंचायती राज में आरक्षण का वर्णन किया गया है, जिसमें बताया गया है कि महिलाओं को पचास परसेंट आरक्षण है। याद रखिएगा पंचायती राज व्यवस्था में महिलाओं को पचास परसेंट आरक्षण है, ये आपको याद रखना है, क्योंकि कई बार ये प्रश्न भी पूछा गया कि कितने परसेंट आरक्षण है, तो पचास प्रतिशत आरक्षण है। ठीक है, चलिए बलवंत राय मेहता का संबंध किस समिति से? सिंपल सा प्रश्न है, बलवंत राय मेहता का संबंध पंचायती राज समिति से है। ठीक है, चलिए एक प्रश्न आया था कि न्यूटन की गति के किस नियम के कारण गोली चलाने पर व्यक्ति पीछे की ओर चला जाता है? इसका सही आंसर है न्यूटन की गति के तीसरे नियम, जिसे हम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं, इसके फलस्वरूप कोई भी व्यक्ति अगर गोली चलाएगा तो पीछे की ओर वो चला जाएगा। ठीक है, क्रिया प्रतिक्रिया के फलस्वरूप। ठीक है, चलिए तरंग दैर्घ्य का मात्रक पूछा था, तो एंगस्ट्रॉन्ग जो है वो तरंग दैर्घ्य का मात्रक होता है। ठीक है, और लाल रंग का सर्वाधिक तरंग दैर्घ्य होता है और बैंगनी रंग का तरंग दैर्घ्य सबसे कम होता है। ये भी प्रश्न आपसे आगे पूछे जा सकता है। ठीक है, एक प्रश्न आया था कि छियासठ पीएम किसका तरंग दैर्घ्य होता है, हालांकि सही वो बता नहीं पाए हैं कि छियासठ पीएम ही पूछा था या क्या पूछा था। ऑप्शन में जो है ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ऐसे करके कुछ गैसें दी हुई थी और छियासठ पीएम पूछा गया था। ठीक है, चलिए कोप ट्वेंटी सेवन का आयोजन अभी हाल ही में कहाँ पर हुआ है? करंट का प्रश्न है दो हज़ार बाईस से, तो कोप ट्वेंटी सेवन मिस्र के शर्म अल शेख में सात नवंबर दो हज़ार बाईस को शुरू हुआ था। ये प्रश्न अभी पूछा गया है, तो दो हज़ार बाईस के ही करंट अफेयर आपसे पूछे जा रहे हैं। एक साल का करंट अफेयर कवर कर लीजिए। ठीक है, अभी हम आपको दिखाएंगे कि जो हमने शॉर्टकट की डाली थी और जो हमने फुल फॉर्म वाली वीडियो डाली थी वहां से कितने अच्छे प्रश्न यहाँ पर आज कंप्यूटर में देखने को मिले हैं। ठीक है, चलिए इनमें से कौन सा हार्डवेयर है? तो माउस, कीबोर्ड, कैमरा या फिर ऐसी सभी चीज़ें जिन्हें हम छू सकते हैं वो हार्डवेयर के अंतर्गत आती हैं। वो ऑप्शन में क्या दिया था वो वहां पर ही पता होगा कि ऑप्शन में क्या दिया था। हार्डवेयर से एक प्रश्न आया था। ठीक है, रैम का पूर्ण रूप क्या होता है? सबको पता है कि रैम का पूर्ण रूप क्या होता है, लेकिन हम चाहते हैं कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि रैम का फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए आपकी भी कुछ तैयारी है कि नहीं है, ठीक है ना। तो रैम का फुल फॉर्म क्या होता है ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। चलिए सी ए डी का फुल फॉर्म पूछा गया था, ये सारे फुल फॉर्म हमने करा दिए हैं ऑलरेडी। ठीक है, आप अगर चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो पटवारी प्रैक्टिस सेट करके एक प्लेलिस्ट है, उसमें ये सारी वीडियो डली हुई है कंप्यूटर की, ठीक है ना, और सामान्य प्रबंधन की, वहाँ पर ये सारे प्रश्न कराए हुए हैं और उनमें से ही भर भर के प्रश्न आ रहे हैं। तो जा करके वो वीडियो जरूर से जरूर देख लीजिए। शॉर्टकट की, की वीडियो कल डाली थी हमने और शॉर्ट फॉर्म फुल फॉर्म की वीडियो ऑलरेडी हम पहले डाल चुके हैं, वहाँ से प्रश्न पूछा गया है। सी ए डी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो कंप्यूटर एडेड डिजाइन, ये सी ए डी का फुल फॉर्म होता है, हमने पहले ही करा चुके हैं इसको। ठीक है, इनमें से कौन सी मेमोरी सबसे तेज होती है? तो ऑप्शन देखना पड़ेगा, लेकिन कैश मेमोरी अभी तक सबसे तेज मेमोरी कंप्यूटर की कौन सी है? तो वो कैश मेमोरी होती है। ठीक है, एक प्रश्न आया था कि एम एस एक्सेल में कौन सा ऑपरेशन नहीं किया जा सकता है, जो भी वहां पर ऑप्शन दिया गया होगा उसके अनुसार आप आंसर लगा देंगे।
ईमेल एड्रेस की बात करते हैं तो ईमेल एड्रेस में किसका उपयोग नहीं कर सकते हैं, तो याद रखिएगा ईमेल एड्रेस में स्पेस का उपयोग नहीं किया जा सकता है। बाकी उसमें ऑप्शन में था कि कैपिटल लेटर का, मतलब कि स्मॉल लेटर का, डॉट का, एट the rate का और स्पेस का, तो स्पेस का यूज नहीं कर सकते हैं। बाकी डॉट वगैरह और स्मॉल लेटर का यूज कर सकते हैं ईमेल एड्रेस बनाते समय, ठीक है। और जो मैनेजमेंट की बात करें तो मैनेजमेंट के हालांकि देखिए ज़्यादातर प्रश्न याद नहीं रहते हैं मैनेजमेंट के, क्योंकि नया सब्जेक्ट है बच्चों को तो याद नहीं रहते हैं। लेकिन मैनेजमेंट में जो ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे वो नहीं वाले प्रश्न पूछे गए थे, यानी कि ये चार परिभाषा दी हुई थी, उन्हें पूछा गया था कि हेनरी हेनरी फेलोन का इनमें से कौन सी परिभाषा नहीं है, मतलब कि डीप प्रश्न पूछा था। लेकिन खुशी की बात यह है कि मैनेजमेंट के सत्रह से अठारह प्रश्न ही आ रहे हैं। अभी लास्ट में आपको बताने वाले हैं कि किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आज आए हुए हैं, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश में एक नया जो है पी क्यू आर एस वाले जो होते हैं ना, पाँच छः लाइन दी होती हैं, पैराजम्बल कहते हैं, बैंकिंग एस एस सी से जो पहले पढ़ा होगा उसको पता होगा। पी क्यू आर एस वाले तीन प्रश्न आज यहाँ पर देखने को मिले हैं, रीअरेंजमेंट भी कह सकते हैं, ठीक है। दो प्रश्न आपको प्री पोजीशन के भी मिले हैं, ठीक है। और नरेशन और active voice passive voice, narration से तीन प्रश्न आए थे, एक्टिव पैसिव से भी तीन प्रश्न आए थे, ठीक है। स्पेलिंग एरर से चार प्रश्न यहाँ पर देखने को मिले हैं, स्पेलिंग एरर से, यानी कि एक पूरी लाइन दी हुई थी, उसमें पूछा गया था कि इनमें से कौन सी स्पेलिंग एरर है, चार ऑप्शन दिए गए थे, ठीक है। एंटोसिनो चार, एंटोनिम सिनोनिम चार एंटोनिम सिनोनिम जो है वो आपको देखने को मिले हैं, तो याद रखिएगा। और एक कॉमन एरर वाला प्रश्न भी आया था, लेकिन केवल एक ही प्रश्न कॉमन एरर से आया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हिंदी की बात कर लेते हैं। तो हिंदी में आज चांदनी का पर्यायवाची पूछा था, ठीक है। बहुब्रीहि समा समास से दो प्रश्न आए थे, जिसमें विष्णु और लंबोदर का जो है बहुब्रीहि समास पूछा था। पूछा था कि विष्णु में कौन सा समास है और लम, लंबा है जिनका उधर, उनको हम क्या कहेंगे, ये भी बहुब्रीहि समास से ही जो है प्रश्न पूछा गया था। तत्सम तद्भव जो है तीन प्रश्न आए थे, विलोम शब्द भी तीन प्रश्न आए थे, अशुद्ध वाक्य चार प्रश्न आए थे, यानी कि चार से पाँच प्रश्न अशुद्ध वाक्य के थे, इनमें से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, ठीक है ना। और विराम चिन्ह जिसे हम पंक्चुएशन इंग्लिश में कहते हैं, तो विराम चिन्ह से दो प्रश्न यहाँ पर देखने को मिले हैं, यानी कॉमा और जो है फुल स्टॉप की एरर कहाँ पर है। वीडियो को लाइक कर दीजिए मेरे भाई, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, कहेंगे नहीं तो क्या लाइक नहीं करेंगे, इतना मेहनत आपके लिए कर रहे हैं तो आप लाइक तो कर ही सकते हैं ना, और दोस्तों को शेयर भी जरूर कर देंगे। चलिए मुहावरे, दो मुहावरे बहुत सिंपल से आए थे, कोई मतलब उन्होंने एग्जैक्ट नहीं बता पाए हैं, लेकिन दो मुहावरे जो है आए थे, काफ़ी सिंपल थे। गणित की बात कर लेते हैं। मैथ में आज बहुत बड़ा बदलाव मैथ में हुआ है, और कुल मिलाकर आपको बता दें मैथ और रीजनिंग को मिलाकर के लगभग सत्तर प्लस प्रश्न आए हैं, यानी कि पच्चीस पच्चीस पचास प्रश्न आने चाहिए। लेकिन मैथ और रीजनिंग में आज जो मैथ और रीजनिंग है उसने अपनी अपना जो है असली रंग दिखा दिया, जिसकी वजह से बच्चों के नंबर काफ़ी कम हो गए हैं। आज डीआई आई थी, डीआई के आठ क्वेश्चन आए हुए थे, जिसमें पाई चार्ट और सर्किल वाली डीआई आई हुई थी। आठ क्वेश्चन बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है ना, जिसकी वजह से बच्चों के नंबर काफ़ी कम हो गए हैं। टाइम एंड वर्क के जो प्रश्न आए थे वो भी आज अच्छे लेवल के थे। अल्टरनेट वाले था, अल्टरनेट वर्क यानी एक ए और बी काम शुरू करते हैं फिर वो बंद कर देता है, सी शुरू कर देता है, ऐसे करके अल्टरनेट वाला एक प्रश्न आया था, और दो और प्रश्न थे टाइम एंड वर्क के जो कि सिंपल प्रश्न थे, ठीक है।
चलिए सिंप्लीफिकेशन के चार प्रश्न देखने को मिले हैं और बताया गया कि सिंप्लीफिकेशन काफ़ी टफ आ रहा है और बिल्कुल नज़दीक नज़दीक वाले, यानी कि seven point two five, seven point three, six point two five ऐसे करके जो है पूछा जा रहा है। कैलकुलेशन अब जो है बढ़ चुकी है, याद रखिएगा। ऐसा ही होता है व्यापम के एग्जाम में, ऐसे ही होता है। शुरू की जो शिफ्ट होती हैं काफ़ी सरल आती हैं, लोग बहुत खुश हो जाते हैं, लेकिन धीरे धीरे करके जो है व्यापम अपना रंग दिखाना शुरू कर देता है, ठीक है। प्रॉफिट लॉस के दो प्रश्न सिंपल लेवल के थे, मेंसुरेशन से भी दो प्रश्न आए थे, वो भी सिंपल लेवल के थे। ज्योमेट्री में पूछा गया था कि समकोण त्रिभुज के अंतःवृत्त का क्षेत्रफल पूछा गया था। देखिए समकोण त्रिभुज तो पूछा ही था, उसके अंतःवृत्त का त्रिभुज के दो प्रश्न आए थे, एक समबाहु त्रिभुज का प्रश्न था जिसमें कि उसका केवल क्षेत्रफल पूछा था और जो समकोण त्रिभुज है उसके अंतःवृत्त का क्षेत्रफल पूछा गया था, ठीक है। चलिए रीजनिंग की बात कर लेते हैं। कोडिंग डिकोडिंग से तीन प्रश्न आज रीजनिंग में देखने को मिले हैं। क्लॉक कैलेंडर अभी तक नहीं आ रहा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आगे भी क्लॉक कैलेंडर नहीं आएगा, ठीक है। अभी तक एक भी प्रश्न नहीं है। एनालॉजी के चार प्रश्न देखने को मिले, जिसे हम सादृश्यता कहते हैं, चार प्रश्न देखने को मिले हैं। साइलॉग के भी दो प्रश्न आपको देखने को मिले हैं, ठीक है। साइलॉग के दो प्रश्न। सिटिंग के जो है आठ लोगों का सिटिंग था इन सर्किल, यानी सर्किल के अंदर की तरफ मुंह करके आठ लोग बैठे हुए थे, उसमें से तीन प्रश्न बनाए गए थे, ठीक है। उसके बाद एक लीनियर भी था जिसमें छह लोग उत्तर की दिशा में जो है मुंह करके बैठे हुए थे, तीन क्वेश्चन उससे भी बनाए गए थे, ठीक है। और डेटा सफिशिएंसी एक नया यहाँ पर जुड़ा है, डेटा सफिशिएंसी के तीन प्रश्न हैं। डेटा सफिशिएंसी का मतलब होता है कि दो आपको एक डेटा दे देगा कि राम की उम्र सत्ताईस वर्ष है। अब ये दो ऑप्शन दिए होंगे, बताइए कि इनमें से किसके किससे मिलकर के ये डेटा जो है बिल्कुल सही स्पष्ट होता है। पहला दूसरा मिलकर के, दूसरा तीसरा मिलकर के, चौथा पांचवा, ऐसे करके जो है क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आज डेटा सफिशिएंसी के मिले थे। और कुछ लोगों ने यह भी बताया कि मैथ में भी डेटा सफिशिएंसी के प्रश्न आए हुए थे, यानी मैथ में भी रीजनिंग जो है डाल दिया गया था। आप समझ सकते हैं कि किस लेवल का अब जो है पेपर का जो स्तर है वो बढ़ रहा है, ठीक है। मैथ रीजनिंग की कुल मिलाकर बात करते हैं। अब देखिए आपको बताते हैं कितने कितने प्रश्न कौन कौन से सब्जेक्ट से आए थे। मैथ रीजनिंग दोनों को मिलाकर के सत्तर प्लस प्रश्न आए थे और अच्छे लेवल के प्रश्न थे। मैथ और रीजनिंग ने ही आज लोगों के नंबर को कम कर दिया है, ठीक है। मैनेजमेंट के अठारह प्रश्न आ रहे हैं, सत्रह अठारह प्रश्न आ रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था मैनेजमेंट के कम ही प्रश्न आएंगे, परेशान मत होइए, ठीक है। हिंदी के चौबीस प्रश्न आए थे और अच्छे लेवल की हिंदी थी, मतलब कि सिंपल या मॉडरेट भी कह सकते हैं, सिंपल टू मॉडरेट थी, ठीक है। कंप्यूटर के इक्कीस से बाईस प्रश्न आ रहे हैं, ज़्यादातर शॉर्टकट की और फुल फॉर्म के प्रश्न आ रहे हैं। तो हमने शॉर्टकट की और फुल फॉर्म दोनों की वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, जाकर के आप देखेंगे इस वीडियो के लास्ट में जो है आपको इसी स्क्रीन पर जो है शॉर्टकट की, की वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। साइंस के बाईस तेईस प्रश्न आ रहे हैं और साइंस बहुत कम ऐसे प्रश्न हैं जो बच्चों को याद रहें, क्योंकि बहुत अच्छे लेवल के प्रश्नों को साइंस में एक, एक तरह से कह सकते हैं डाला गया है, ठीक है। इस वजह से बच्चों के नंबर काफ़ी ज़्यादा कम हो जा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए साइंस बाईस तेईस, इंग्लिश के पूरे पूरे पच्चीस प्रश्न आ रहे हैं। नरेशन वगैरह हमने बता दिया कैसे कैसे आ रहे हैं, ठीक है ना। Narration, active voice, passive voice और आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ये मतलब आर्टिकल नहीं पूछा जा रहा है, आगे आर्टिकल आपसे पूछा जाएगा, ठीक है ना। और प्रीपोजिशन वगैरह पूछे जा रहे हैं। तो ये चार पांच टॉपिक ऐसे हैं जहाँ से बंच में प्रश्न आ रहे हैं, पाँच पाँच छः छः प्रश्न आ रहे हैं। नरेशन से बताएं कि सात से आठ प्रश्न नरेशन से, तीन प्रश्न एक्टिव पैसिव से पूछे गए हैं, ठीक है। चलिए जीके की बात करें तो बीस से इक्कीस प्रश्न जीके के आ रहे हैं और दो हज़ार बाईस की करंट अफेयर पूछ रहे हैं, आपको याद रखना है। पॉलिटी के भी दो प्रश्न आ रहे हैं, आपने देख ही लिया। हिस्ट्री के भी दो तीन प्रश्न देखने को यहाँ पर मिल रहे हैं। अगर आज के कट ऑफ की बात करते हैं तो आज का जो जनरल का कट ऑफ है एक रहेगा। 140 हाईएस्ट स्कोर कह सकते हैं। अभी तक हमको जो हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो 131, 130, 135 ऐसे ही हाईएस्ट स्कोर मिला है। 140 तक अभी तक कोई भी सुनने में नहीं मिला। अगर आपके नंबर 140 से ज़्यादा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएंगे। अब आपका ये, अब ये तो मेरा काम हो चुका, ठीक है ना। अब आपका क्या काम है, आपका काम है कि इस वीडियो को लाइक कर देंगे सबसे पहले, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, दोस्तों के पास शेयर कर देंगे, और कल आ, कल वाली जो वीडियो है उसको भी मतलब देख लीजिए एक बार। इसके बाद में कल भी हम आपका एनालिसिस लेकर के आएंगे, आज शाम वाली शिफ्ट का भी एनालिसिस लेकर के आएंगे। बस आपके सहयोग की जरूरत है, आप लोग इसको शेयर और लाइक जरूर करते रहेंगे, ठीक है। सब्सक्राइब भी कर लेंगे जिससे कि लगातार एग्जैक्ट जो प्रश्न है वो सबसे पहले आपके पास में पहुँच सके। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।